Hello and welcome to the class. आज हम डिस्कस करेंगे process of protein synthesis in prokaryotes, या तो आप Translation in prokaryotes ऐसे मान के चल सकते हो। क्लास स्टार्ट होने से एक चीज़ है, यदि आप सेमेस्टर की तैयारी करना चाहते हो इस तरीके से क्लासेस, उसके साथ साथ नोट्स, आप EDSTAT के साथ जुड़ सकते हो। ये दिया गया है contact number seven eight nine four double two six eight zero two semester की क्लासेस के लिए। एंड यदि आप सीपेट की तैयारी करना चाहते हो, सेट पीजी एंट्रेंस की, तो आप भी कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है आप वहाँ से टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप चैनल पे ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, नोट्स एंड ये सारी चीज़ों के लिए। ठीक है, कोई भी क्वेरीज है तो सब्सक्रिप्शन को लेके एकदम मिनिमल प्राइस के अंदर आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, तो जुड़ सकते हो। ठीक है, तो देखेंगे <coughs> सबसे पहला चीज़ होता है कि ट्रांसलेशंस क्या होता है। ट्रांसलेशन जो है आपकी सेंट्रल डोगमा की आखिरी स्टेप्स होता है, यानी कि लास्ट स्टेप होता है। हमारे बॉडी के अंदर जैसे डीएनए है, डीएनए से बनता है आरएनए एंड आरएनए से बनता है प्रोटीन। ठीक है ना, जिसको हम सेंट्रल डोगमा कहते हैं। हमारे जो कैरेक्टर जीन में प्रेजेंट होता है, हम बोलते हैं ये अपने आप को एक्सप्रेस कैसे करता है ना, प्रोटीन की मदद से एक्सप्रेस करता है। आपके हेयर कर्ली है तो ये कर्ली बनाने के लिए जो चीज़ें हैं वो डीएनए में प्रेजेंट होता है, लेकिन हेयर जो है केराटिन प्रोटीन उसमें होता है, ये चीज़ें आपने पढ़े होंगे। तो ये जो केराटिन प्रोटीन बनेगा लेकिन डीएनए से ही बनेगा, समझ रहे हो ना। अच्छा, तो खुद को एक्सप्रेस करने की वही चीज़ होता है, तो प्रोटीन इसलिए हमारे बॉडी बनाता है। आपने और भी एक चीज़ सुने होंगे कि हम तो प्रोटीनियस खाना खाते हैं, हम बोलते हैं ना प्रोटीन खा लेते हैं, इसमें प्रोटीन है, दाल में प्रोटीन है, इसमें प्रोटीन है, प्रोटीन तो हम खा लेते हैं, फिर प्रोटीन बनाने की क्या ज़रूरत है, खा भी रही हैं फिर बॉडी बना रही है, इतने चीज़ों की क्या ज़रूरत है, है ज़रूरत, क्योंकि आप जो प्रोटीन खा रही हो तो ये डाइजेस्ट होने के बाद अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है ना, ये भी डाइजेशन में आपने पढ़े होंगे। तो इस अमीनो एसिड्स को बॉडी इस्तेमाल करके हमारे जैसे हम जैसे चाहते हैं उसी तरीके से प्रोटीन बनाता है। एक सिंपल सा एग्जांपल के तौर पे आप समझ सकते हो, जैसे कि मान लीजिए आप चाहते हो कि अभी जो गणेश चतुर्थी आएगा, आप चाहोगे कि मुझे इस तरीके से एक जो है ना गणेश जी के लिए एक गार्लैंड चाहिए या नेकलेस चाहिए, ठीक है ना, जो भी आप समझ सकते हो चाहिए, ठीक है ना, माला चाहिए आप चाहते हो, लेकिन मार्केट में कुछ ऐसा गार्लैंड अवेलेबल नहीं है। तो आप क्या करोगे, मान लीजिए कि रेड कलर की गार्लैंड आपने लाओगे, है ना, लेके फिर स्काई कलर की लाओगे, फिर उसको तोड़ दोगे। तोड़ने के बाद आप क्या करोगे, ठीक है ना, ये सारे फ्लावर को तोड़ लोगे, फिर आप जैसे चाहते हो तीन रेड, तीन स्काई, दो ब्लैक, दो पर्पल, ऐसे आप एक बना सकते हो। इसी तरीके से हम खाने से प्रोटीन ले लेते हैं, उसको तोड़ते हैं, उनकी जो अमीनो एसिड्स है उसको जोड़ के प्रोटीन बनाते हैं। तो जो हमारे बॉडी के अंदर प्रोटीन बनाने के लिए जो मशीन होता है that is the ribosome.
राइबोसोम वो मशीन होता है एक साइड्स में, मतलब कि जब m-RNA एंट्री होगा तो ये m-RNA को देखकर प्रोटीन बना सकता है। कौन? राइबोसोम। राइबोसोम एक मशीन आप समझ सकते हो, ऐसे सेल ऑर्गेनेल है जिसके पास कैपेसिटी है कि वो प्रोटीन बना देगा। क्लियर हुआ? अच्छा, तो जो प्रोसेसिंग ऑफ protein synthesis देखेंगे तो प्रोसेस ऑफ protein synthesis, इसका मतलब है कि फंडामेंटल प्रोसेस क्या है, प्रोटीन कैसे बन रहा है ना, अमीनो एसिड्स आपस में पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ के प्रोटीन बनाते हैं। ये तो इस पहला चीज़ हो गया, ठीक है ना। बिटवीन द इस पहला अमीनो एसिड्स की जो carboxylic group, second amino acids की जो अमीन ग्रुप होते हैं, दोनों के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बनता है तो प्रोटीन बन जाता है। ये प्रोकैरियोटिक के बारे में हम बात कर रहे हैं, जैसे कि आपने अमीनो एसिड्स की जो है ना स्ट्रक्चर पढ़े होंगे, एन एस टी सी, ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप रहता है, मान लीजिए हाइड्रोजन, ये पहला अमीनो एसिड्स, मान लीजिए और कोई दूसरा अमीनो एसिड से यहाँ पे है, यहाँ पे मैं एन एस टू ना लेके एच एन एस लिख देती हूँ, दो हाइड्रोजन हो गया ना। अच्छा, तो सी ओ एच रहेगा, यहाँ पे हाइड्रोजन, ये मान लीजिए तो बॉन्ड बनेगा, ओ एच पहला अमीनो एसिड्स में आएगा, एच सेकंड में आएगा, तो एच टू ओ वाटर निकल जाएगा, यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा, ठीक है, बस इतना चीज़ होता है। तो अब हम देखेंगे तो क्या होगा ना, prokaryotes के अंदर जो protein synthesis है, मैं नोट्स आपके लिए तैयार है, आप पहले समझ लीजिए एकदम बहुत क्रिस्पी तरीके से, उसके बाद हम देखेंगे नोट्स के साथ साथ। तो क्या होगा, सारे चीज़ें चाहे वो prokaryotes हो या तो यूकैरियोट्स हो, protein synthesis होता है आपका साइटोप्लाज्म्स में, ठीक है ना। प्रोकैरियोटिक में तो कोई न्यूक्लियस, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो नहीं है, लेकिन यूकैरियोटिक में भी आपका साइटोप्लाज्म में होता है, ठीक है। लोकेशन भी पूछा जाता है एग्जाम में, कहाँ होता है protein synthesis, साइटोप्लाज्म में होता है। तो क्या है ना, m-RNA इस तरीके से बन गया। m-RNA बनने के बाद यहाँ से राइबोसोम आके अटैच हो जाता है, ठीक है। पहले स्मॉलर subunit, लार्जर subunit अटैच होने के बाद जो टीआरएनए है वो साइटोप्लाज्म में ऐसे आपका अमीनो एसिड्स, बहुत सारे अमीनो एसिड्स ऐसे रहता है। टीआरएनए क्या करेगा, एक एक अमीनो एसिड्स को पकड़ के, ठीक है, तो यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे ए यू जे लिखा है तो लाके मेथियोनिन ऐड कर लेगा, लिखा है यहाँ पे यू यू, यहाँ पे आके आ, किसको फिनाइलएलानिन और, और कोई अमीनो एसिड्स को ऐसे ऐड करते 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 पूरा का पूरा राइबोसोम ऐसे आगे आगे मूव करता रहेगा और टीआरएनए एक एक करके अमीनो एसिड्स आके ऐड करेगा और उसके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बना लेगा। कौन ना, राइबोसोम, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस को हम डिटेल्स में देखेंगे, ठीक है। अच्छा, तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको क्या चाहिए, ठीक है ना। एक प्रोसेस है, एक सिंथेसिस चल रहा है, तो इसमें हमको क्या चाहिए, तो जो ट्रांसलेशंस के लिए ये इतने चीज़ें हमको चाहिए। m-RNA जो कि जहाँ से, क्योंकि डीएनए में जो लैंग्वेज था वो डायरेक्ट कॉपी हुआ है m-RNA में, तो m-RNA में जो न्यूक्लियोटाइड है, m-RNA में ए यू जी है, इसका मतलब है कि मेथियोनिन आके जुड़ेगा। m-RNA में यू यू है, इसका मतलब है कि फिनाइलएलानिन आके जुड़ेगा। तो m-RNA के अंदर जो कोड वर्ड है उसको रीड करने की क्षमता जो है सिर्फ और सिर्फ टीआरएनए के पास है। जैसे आपके फ्रेंड की कुछ कोड लैंग्वेज रहा होगा ना, हम लोग बीच बीच में ऐसे होता है कोई दोस्त को हम ऐसे करके बुलाते हैं, ठीक है, आप आपके करीब फ्रेंड को पता होगा। ऐसे हम नाम दे देते हैं ना, जैसे मान लीजिए हमारे दोस्त एक था, मतलब उसका मैगी जैसे, मतलब कि कर्ली हेयर था, हम उसको नूडल नूडल बुला रहे थे, तो उनको पता नहीं था, बाकी और दूसरे को सारे को पता था। और थर्ड ईयर में फिर आके उनको पता लग गया था कि हम ऐसे उसको बुला रहे थे। तो कुछ कोड वर्ड रहता है और आपकी अपनी करीब फ्रेंड को ही पता होगा। तो इसी तरीके से टीआरएनए, m-RNA के अंदर जो लैंग्वेज लिखा है वो सिर्फ और सिर्फ टीआरएनए को ही पता लगेगा। तो यू जी लिखा है इसका मतलब है कि मेथियोनिन ही ऐड करेगा, यू यू लिखा है इसका मतलब कि फिनाइल ऐड करेगा। एंड राइबोसोम वो मशीन होता है जो इस साइड्स में आपने m-RNA डालोगे उस साइड्स में प्रोटीन बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अमीनो एसिड्स तो खुद ही रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि अमीनो एसिड्स को तो ही हमको ऐड करनी है, ट्वेंटी अमीनो एसिड्स होता है। एंड उसके अलावा इस प्रोसेस करने के लिए, ठीक है ना, कोई भी सेंट्रल डोगमा की प्रोसेस होगा तो पहले आपको इनिशिएट करना है, मतलब कि प्रारंभ करनी है। उसके बाद हमको यहाँ पे एक मतलब कि पॉलीमराइजेशन कर रहा है ना, amino acids amino acid amino acid amino acid, उसको हमको जोड़नी है, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा ना, आप उसमें elongation होगा, मतलब कि लेंथ वाइज इंक्रीज होगा, एलोंगेट हो रहा है, चीज़ें ऐड हो रहा है, elongation होगा। उसके बाद टर्मिनेट हो जाएगा, स्टॉप होगा। क्लियर हुआ? इतना स्टेप आपको लिखना है। ये होता है स्टेप्स हम डिस्कस करेंगे, ये सारे चीज़ें रिक्वायरमेंट होता है डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा, तो आपको क्लियर हो गया m-RNA क्या है, टीआरएनए क्या है, राइबोसोम्स क्या है, फैक्टर। तो सारे नोट्स आपके लिए तैयार है, टेंशन मत लेना। तो m-RNA जो है कोडन्स होता है, तो आप इस तरीके से लिख सकते हो कि इंट्रोडक्शंस में ऐसे लिखोगे कि ये एक protein synthesis फंडामेंटल प्रोसेस होता है, अमीनो एसिड्स रिक्वायरमेंट होता है, ये सारे अमीनो एसिड्स है। फिर देखेंगे m-RNA, m-RNA के पास वही इंफॉर्मेशन रहता है। m-RNA के पास एक सीक्वेंसेस होता है जिसको हम साइन डालगानो सीक्वेंसेस कहते हैं, एंड एक इनिशिएशन सीक्वेंसेस रहेगा जिसको एओजी कहते हैं, बहुत सारे रहता है। उसके बाद स्टॉप रीजन होता है, ठीक है ना, वही अमीनो एसिड्स होता है जिसको हम स्टॉप सीक्वेंसेस कहते हैं। उससे पहले वाला को हम फाइव प्राइम अनट्रांसलेटेड रीजन कहेंगे, क्योंकि m-RNA फाइव प्राइम से थ्री प्राइम होता है, यहाँ पे थ्री प्राइम अनट्रांसलेटेड रीजन होता है। क्लियर हुआ? उसके अलावा टीआरएनए, टीआरएनए में भी इस तरीके से आप देखोगे कि यहाँ पे उनका एंटी कोडन सीक्वेंसेस होता है टीआरएनए के स्ट्रक्चर में, अमीनो एसिड आके यहीं पे बाइंड होगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद राइबोसोम आप देखोगे, राइबोसोम एक स्मॉलर सब यूनिट्स एक लार्जर सब यूनिट्स होता है। हम प्रोकैरियोटिक के बात करेंगे तो फिफ्टी एस एंड थर्टी एस होता है, एंड प्रोकैरियोटिक में आपको सेवेंटी एस टाइप ऑफ राइबोसोम मिलता है, ये आपको पता होगा, ठीक है। इतना स्ट्रक्चर हुआ। तो अब हम थोड़ा बात कर लेंगे फैक्टर कौन सा, मतलब कि इनिशिएशन। हाँ, राइबोसोम्स में तीन ऐसे जो है ना बाइंडिंग साइट्स होता है, आप ऐसे याद रखिए, एग्जिट साइट, P site peptidyl binding site और एक होता है अमीनोएसिल साइट। तीन साइट्स होता है, बोथ लार्जर सब यूनिट्स में भी होता है, स्मॉलर सब यूनिट्स में भी होता है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि सिर्फ स्मॉलर है स्मॉलर लार्जर, दोनों में होता है, ठीक है, इतना चीज़। तो अब हम बात कर लेंगे थोड़ा इनिशिएशन जो स्टेप्स के बारे में। उसके अलावा ऐसे इनिशिएशन के लिए initiation factor one two three, elongation के लिए elongation factor T U, elongation factor G and एक होता है elongation factor T S. And terminate करने के लिए, स्टॉप करने के लिए releasing factor one R F one, releasing factor two and releasing factor three, या आप रिलीजिंग राइबोसोमल रिलीजिंग फैक्टर भी बोल सकते हो। इतना रिक्वायरमेंट होता है। तो अब हम थोड़ा स्टेप्स देख लेंगे। सबसे जो है ना, अभी हम देखेंगे कि प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशंस कैसे होता है, क्योंकि कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है जब तक तो ये आपको पता नहीं चलेगा तो आप कैसे करोगे, ठीक है। अच्छा, तो अब हम देखेंगे एक्टिवेशन जो है ना, ये जो ट्रांसलेशन प्रोसेस ये तीन स्टेप में होता है। एक्टिवेशन ऑफ टीआरएनए होगा, फिर इनिशिएशन करेंगे, फिर एलोंगेट करेंगे, फिर टर्मिनेट कर लेंगे। तो पहले आप समझ लेंगे एक्टिवेशन ऑफ टीआरएनए का मतलब क्या है। मैंने जैसे बात किया कि ट्रांसलेशन जो है साइटोप्लाज्म्स में हो रहा है, ये आपकी m-RNA है, ठीक है। उसमें जो चीज़ लिखा है हमको, हमको ऐसे अमीनो एसिड्स को आपको जोड़नी है। यहाँ पे जो अमीनो एसिड्स है ये साइटोप्लाज्म्स में होता है। साइटोप्लाज्म्स में कहाँ आया ना, आपने खाना खाया, खाना खाने के बाद डाइजेस्ट हुआ, डाइजेस्ट होने के बाद ब्लड के थ्रू हर एक सेल्स के अंदर एंट्री हो जाएगा। ये आपकी बात है। bacteria में भी ऐसे होता है, वो भी बाहर से खाना लेता है, डाइजेस्ट होने के बाद उनकी सेल में अमीनो एसिड्स प्रेजेंट है। आप खाने से जो अमीनो एसिड्स यूज़ करते हो वही अमीनो एसिड्स है। ये जो अमीनो एसिड्स है उसको कौन लेके आएगा, टीआरएनए। मैंने बात की थी ना, आपकी दोस्त आपकी बातों को ही समझ पाएगा जो कोड वर्ड होता है। इसी तरीके से टीआरएनए, टीआरएनए के ऊपर ये अमीनो एसिड्स ऐसे बाइंड नहीं हो पाता है, उसको आपको चार्ज कर मतलब कि मोटिवेट करनी है, वो ऐसे बाइंड नहीं हो पाएगा। दो स्टेप में होता है टीआरएनए सिंथेज करके, अमीनो अमीनोएसिल टीआरएनए सिंथेज करके के एंजाइम्स है जो क्या करेगा ना, पहले अमीनो एसिड्स को के साथ एटीपी ऐड करके एनाइलेटेड अमीनो एसिड्स को कन्वर्ट करेगा, अमीनो एसिड्स एएमपी में कन्वर्ट करेगा। तो अभी ये एक्टिवेटेड टी अमीनो एसिड्स को टीआरएनए के ऊपर बाइंड करवाएगा। क्लियर हुआ? सबसे पहले अमीनो एसिड्स को एक्टिवेट करनी है। कैसे एक्टिवेट करोगे, ठीक है ना, कैसे एनर्जी दे के एक्टिवेट करोगे। एक बार एक्टिवेट हो गया उसके बाद आप उसको ट्रांसफर कर लोगे, कहाँ पर, टीआरएनए के ऊपर। वो ऐसे एक्टिवेट नहीं हो पाता, ऐसे बाइंड नहीं हो पाता है। जो फर्स्ट टीआरएनए होता है bacteria की कंडीशंस में वो फॉर्माइलेटेड होता है, फॉर्माइलेटेड होता है, अपने आप जाके बाइंड हो जाएगा। उसको लेके m-RNA के ऊपर बाइंड करवाने के लिए, मतलब कि राइबोसोम की जो साइट्स होता है उसमें बाइंड करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होता है, वो खुद ही फॉर्माइलेटेड होता है।
तो फास्ट टीआरएनए को हम formylated methionine F met tRNA कहते हैं, क्योंकि फास्ट अमीनो एसिड्स हमेशा मेथ्योनिन होता है। ए यू जी होगा इनिशिएशन कोडन, तो पहला अमीनो एसिड्स तो मेथ्योनिन हो जाएगा। तो मेथ्योनिन को एक्सेप्ट करने वाले टीआरएनए को हम क्या बोलेंगे, मेथ्योनिन टीआरएनए बोलेंगे। लेकिन फास्ट है तो इसलिए ये फॉर्माइलेटेड है। क्लियर हुआ इतना चीज़ें? इसको हम बोलते हैं क्या, एक्टिवेशन ऑफ टीआरएनए। क्या हमने देखा, activation of tRNA two step में होता है। पहले अमीनो एसिड्स को एटीपी के साथ जुड़ा के हम अमीनो एसाइल एएमपी में कन्वर्ट करेंगे। इस अमीनो एसाइल एएमपी को हम ऐड कर लेंगे टीआरएनए के साथ। टीआरएनए की जो हाइड्रोक्स मतलब कि जो कार्बन जो शुगर है उसके ऊपर हम ऐड कर लेंगे। तो अब ये हो जाएगा चार्ज्ड टीआरएनए। अभी हम उसको क्या कहेंगे, चार्ज टीआरएनए। एंड पहला टीआरएनए को हम F met formylated methionine, F met मतलब कि फॉर्माइलेटेड मेथियोनिन कहते हैं। क्लियर हुआ? अब बात करेंगे इनिशिएशन में। तो इनिशिएशन में मैंने जैसे बात किया, इनिशिएशन फैक्टर होते हैं वन टू थ्री, ठीक है ना। आपने थ्री टू वन उल्टा ऐसे याद रखिए ताकि आपको थोड़ा सा आसान होगा। देखिए सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप क्या होगा, तो वो तो टीआरएनए के ऊपर अमीनो एसिड्स, जो प्रोसेस जब स्टार्ट हो रहा है अभी टीआरएनए अमीनो एसिड्स के साथ बाइंड हो गया। तो अब क्या होगा देखिए, अभी ये है आपकी m-RNA, ये है फाइव प्राइम, ये है थ्री प्राइम डायरेक्शंस। तो अब क्या होगा, पहले स्मॉलर सब यूनिट्स आके बाइंड होगा। अब बोलो कि कैसे बाइंड हो रहा है, क्योंकि मैंने बात किया था m-RNA में एक होता है साइन डालगार्नो सीक्वेंसेस, उनकी कॉम्प्लीमेंटरिटी सीक्वेंसेस स्मॉलर सब यूनिट्स में होता है। स्मॉलर सब यूनिट्स बोलेंगे तो थर्टी सब यूनिट्स के पास है कॉम्प्लीमेंटरिटी, मतलब उल्टा, ठीक है ना, होता है। तो जहाँ पे रीड करेगा वो एहसास करवाएगा राइबोसोम को कि अब बाइंडिंग हुआ है तो आप इनिशिएशन कोडन आगे है, मतलब कि यहीं पे इनिशिएशन कोडन है तो आप स्टार्ट कर लीजिए। हमने, हमको ये चीज़ भी पता है, तीन स्टेप्स होता है, मतलब कि तीन बाइंडिंग साइट होता है, एक एग्जिट साइट होता है, एक पेप्टिडल साइट्स होता है, एक आपका अमीनोसाइल साइट्स होता है, ठीक है। अच्छा, तो ये जो एग्जिट साइट्स होता है, इस एग्जिट साइट्स में आके इनिशिएशन फैक्टर थ्री बाइंड हो जाएगा, इनिशिएशन फैक्टर थ्री बाइंड हो जाएगा। तीन इनिशिएशन फैक्टर होता है, थ्री टू वन, ठीक है ना, इनिशिएशन फैक्टर आई एफ आप ऐसे लिख सकते हो। तो initiation factor two and initiation factor one ये आके अमीनोएसाइल साइट्स में बाइंड हो जाएंगे, ठीक है। अब, अब जो है आ, पहला टीआरएनए आएगा, ठीक है ना, पहला टीआरएनए आएगा। पहला टीआरएनए जब आएगा और कहीं पे तो प्लेस नहीं है, तो पहला टीआरएनए जो है यहीं पे बाइंड होगा। पहला टीआरएनए कौन है ना, फॉर्माइलेटेड टीआरएनए है, ठीक है। तो वो मेथियोनिन को लेके आ रहा है, ये अमीनो एसिड्स है। क्लियर हुआ? अच्छा, तो यहाँ, यहाँ तक हम बोलेंगे थर्टी एस इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स, ठीक है ना, इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स।
पहला टीआरएनए बाइंड होने के बाद इनिशिएशन फैक्टर थ्री जो है वो रिलीज आउट हो जाता है। एंड हाँ, इनिशिएशन फैक्टर थ्री ऐड होने की जो वजह था वो रोकता है कि फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स आके ना जुड़े, ठीक है ना। फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स को बाइंड होने में रोकता है कौन, इनिशिएशन फैक्टर थ्री। तो इसलिए ये ऐड नहीं होता है। ये जब ऐड नहीं होगा तो ये जब रिमूव हो जाएगा, ये बाइंड होने के बाद ये रिमूव हो जाएगा, होने के बाद आके फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स ऐड हो जाएंगे, ठीक है। फिफ्टी एस लार्जर सब यूनिट्स आके जुड़ गया। फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स जो है इनका भी वही रहेगा, elongation E sites, exit site, peptidyl sites and A sites, ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अच्छा, तो अब हम देखेंगे अभी बन गया क्या आपका फिफ्टी एस इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स आप बोल सकते हो, नहीं तो सेवेंटी एस कॉम्प्लेक्स पूरा का पूरा होल बन गया ना, सेवेंटी एस कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। अच्छा, ये ब्लैक कलर में जो है ये आपका m-RNA है। तो यहाँ पे यू जी है, मान लीजिए यहाँ पे यू यू है, मान लीजिए यहाँ पे यू सी सी है, कुछ ऐसे ऐसे इस तरीके से चलेगा, सी सी ए है, सी यू जी है, ठीक है ना, कुछ ऐसा है। अच्छा, तो अब क्या होगा देखिए, तो अब initiation factor two and one वो भी रिलीज आउट हो जाएंगे, ठीक है। अब ये रिलीज आउट हो जाने के बाद जितने भी इनिशिएशन, क्योंकि इनिशिएशन कंप्लीट हो गया, ये सारे रिलीज हो जाएंगे। ये रिलीज हो जाने के बाद अभी जो ए साइट है ये फ्री हो गया, कोई इनिशिएशन फैक्टर यहाँ पे तो ऐड नहीं है, ये फ्री है। तो अब क्या होगा ना, सेकेंड जो है ना टीआरएनए है, मतलब कि दूसरा जो टीआरएनए है वो आके बाइंड होने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सेकेंड टीआरएनए जो है वो आके बाइंड होने की कोशिश करेंगे। तो सेकेंड टीआरएनए की जब बात करेंगे तो ये आके ए साइड में बाइंड होने की कोशिश करेगा, ए साइड्स में, लेकिन वो अकेला नहीं आ पाता है, ठीक है ना। अभी यहाँ पे ये रिक्वायरमेंट करता है elongation फैक्टर, elongation फैक्टर ये रिक्वायर करता है। elongation फैक्टर टी यू एक होता है, elongation फैक्टर जी होता है, एंड एक होता है elongation फैक्टर टी एस, ठीक है ना, टी एस होता है, उसको बाद में देखेंगे ना। ये दोनों होते हैं, उनके पास जी टी पेज एक्टिविटी होता है, मतलब कि वो एनर्जी देने की क्षमता रखते हैं, जी टी पी, ठीक है ना, वो जी टी पी दे सकते हैं। तो वो क्या करेंगे, क्योंकि ये तो फॉर्माइलेटेड था इसलिए पहले आके पी साइड्स में बाइंड हो गया, ठीक है। लेकिन जो सेकेंड टीआरएनए होगा, second tRNA elongation factor T U के साथ आके बाइंड होगा, ठीक है, यहाँ पे ये सेकेंड अमीनो एसिड से क्लियर हुआ। अच्छा, तो elongation फैक्टर है ना, elongation फैक्टर टी उसको लेके आया है क्योंकि उनके पास जीटीपी था, तो ये जब बाइंड हो जाएगा, सही सही बाइंड हो गया, तो ये निकल जाएगा जीडीपी होके, मतलब कि elongation factor T U GDP अभी बन जाएगा, क्योंकि उन्होंने उन खुद का दे दिया ना, एनर्जी दे दिया। तो अभी उसको क्या करेगा, यही इस elongation फैक्टर टी एस जो है फिर कंपनसेट कर लेगा। फिर उन्होंने क्या करेगा ना, उसको जी डी पी था, डाइफॉस्फेट था, अभी और एक फॉस्फेट दे देगा तो ये ट्राई फॉस्फेट बन जाएगा। क्या हो जाएगा, elongation factor T U G टीपी हो जाएगा, ट्राइफॉस्फेट हो जाएगा, ठीक है ना, ट्राइफॉस्फेट बन जाएगा। अभी अब हम बात करेंगे ये जो ट्राइफॉस्फेट बन जाने के बाद, क्लियर हुआ आपको इतना चीज़ें, ये जो elongation चीज़ें हैं, ठीक है, इतना चीज़ें फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स बन गया। अब हम देखेंगे ये initiation complex कंप्लीट हो गया। initiation के बाद हम देखेंगे elongation. नेक्स्ट स्टेप्स आता है क्या, elongation, ठीक है, elongation आता है लास्ट स्टेप। एलोंगेशंस में क्या होगा, तीन स्टेप्स होता है एलोंगेशंस में। क्या होगा ना, जो स्टेप हमने देखा कि सेकेंड मतलब कि जो नेक्स्ट है सेकेंड टीआरएनए आके ए साइट में बाइंड होगा, ए साइट में बाइंड होगा। नेक्स्ट होता है पेप्टाइड बॉन्ड की फॉर्मेशन होगा, दिखाऊंगी पेप्टाइड बॉन्ड की फॉर्मेशन होगा। थर्ड स्टेप होता है ना राइबोसोम एक कोडन आगे मूव करेगा, ठीक है ना, बस देखिए ribosome move one codon ahead, आगे मूव करेगा, ठीक है। कैसे देखिए, जो स्टेप्स बना था ये मान लीजिए m-RNA है, ठीक है, ये उनकी राइबोसोम है स्मॉलर, ये लार्जर subunit, इतना चीज़ हो चुका था, मतलब कि initiation complex में ये एग्जिट साइट है, पी साइट है, ये ए साइट है। पी साइट्स में आके पहला टीआरएनए यहाँ पे बाइंड हो गया था, इतना चीज़ हुआ था। अब हम elongation स्टेप में देखेंगे सेकेंड टीआरएनए आके कैसे बाइंड होगा ना, सेकेंड टीआरएनए ईएफ, कैसे मैंने बताया ईएफ elongation factor TU के साथ बाइंड हुआ था, उन्होंने उसको जीटीपी दिया था, कुछ ऐसे हुआ। नेक्स्ट ये चीज़ आपने समझ गया, फिर उन्होंने जीटीपी दिया था, फिर जीटीपी हो गया, फिर ये elongation फैक्टर टीएस जो है उसको कंपेंसेट कर लिया, मतलब फिर वापस वही चीज़ हो गया, क्योंकि ये कंटिन्यूसली होता रहता है। मैंने जीटीपी लेके आया था, जीडीपी बन गया, फिर आपको यहीं पे elongation फैक्टर टीएस रहता है, उसको ये एक फॉस्फेट दे के उसको फिर बना लेता है elongation factor T A T U G D P, sorry T P हो जाता है, ट्राइफॉस्फेट हो जाता है, ठीक है ना, क्योंकि फिर दोबारा और एक टीआरएनए आएगा, फिर उसको कौन लेके आएगा, तो इसलिए ये साइकिल कंटिन्यू होता रहता है। तो अब क्या होगा, ये स्टेप आपका कंप्लीट हो गया, ए साइड्स में बाइंड हो गया, पेप्टाइड बॉन्ड की फॉर्मेशन होगा, क्योंकि यहाँ पे एक अमीनो एसिड्स है, यहाँ पे एक, एक ब्लैक कलर में है, एक स्काई कलर में है, ठीक है, अमीनो एसिड्स मतलब कि क्या मेथियोनिन है और ये एक अमीनो एसिड्स है। तो यहाँ पे क्या होगा, पेप्टाइड बॉन्ड की फॉर्मेशन होगा। ये जो पहला जो है ना अमीनो एसिड से ये यहाँ पे आ जाएगा, तो कुछ ऐसे स्ट्रक्चर बनेगा, तो आप समझ सकते हो। यदि हम करेंगे तो अब ऐसे देखिए, तो पहला यहाँ पे है, ठीक है, ऐसे हो गया।
उसके ऊपर ये ब्लैक कलर मतलब मेथियोनिन उसके ऊपर आ जाएगा। यहाँ पे होता है peptidyl transferase activity. Peptidyl transferase एक एंजाइम है जो कि 50 एस सब यूनिट्स के पास है। वो क्या करता है ना, उसको पेप्टाइड बॉन्ड बनाने में फैसिलिटेट करता है, बॉन्ड बनाने में हेल्प करता है। तो अभी ये ए साइट है, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पे पी साइट है, यहाँ पे एग्जिट साइट है। तो अब क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे इस टीआरएनए है ना, जो फॉर्माइलेटेड टीआरएनए जो मेथियोनिन को लेके आया था, ये भी अभी प्रेजेंट है लेकिन अनचार्ज्ड है, उनकी टी, उनके अमीनो एसिड्स नहीं है, अभी उनके अमीनो एसिड्स यहाँ तक आ गया। तो इस कंडीशंस में क्या होगा, तो ये हो गया, इतना चीज़ें हो गया, ये दो अमीनो एसिड्स अभी यहीं पे है। अभी क्या होगा ना, राइबोसोम्स को उसको और एक स्टेप आगे जाना है, ठीक है ना। यहाँ पे भी एनर्जी की इस्तेमाल होता है, वही elongation फैक्टर जी जो होता है उसको एनर्जी प्रोवाइड करेगा। मान लीजिए यहाँ पर यू यू सी है, ठीक है। तो अब ये जो राइबोसोम्स है ये और एक स्टेप आगे मूव करेंगे। क्लियर हुआ, समझ रहे हो ना? थोड़ा थ्री डी वे में को, कोशिश कीजिए। देखिए ये आगे मूव किया, जो पी साइड्स था ये जब आगे मूव करेगा, अभी ये जो साइड से ये ए साइड हो जाएगा, हो जाएगा ना। अभी जो, जो, जो ए साइड था वो पी साइड हो जाएगा, जो पी साइड वो एग्जिट साइड हो जाएगा, हो जाएगा ना। और जब एग्जिट साइड हो जाएगा, जो मेथियोनिन, जो ये ब्लैक कलर की जो टीआरएनए, जो मेथियोनिन वाला जो टीआरएनए है वो निकल जाएगा यहाँ से, ठीक है ना। ये इस रास्ते में निकल जाएगा, एग्जिट हो जाएगा, ठीक है। जो ये जो टीआरएनए था एग्जिट हो जाएगा। अब पेप्टिडिल साइड्स में ये है, है ना, ये जो लेंथ है, अभी ये फ्री है, कौन सी साइड, यू यू सी, मान लीजिए ग्लाइसिन आके यहाँ पे ऐड होगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे ग्लाइसिन ऐड होगा, ये क्या अमीनो एसिड्स, फिर वही स्टेप्स चलेगा, ठीक है। elongation ऐसे चलता चला जाएगा। कैसे ना, ये इस तरीके से ब्लैक रेड कलर की है, है ना। हम्म, तो फिर elongation स्टेप में ऐसे होगा, इसके ऊपर ये पूरा का पूरा ये दोनों को दोनों उसके ऊपर दे देगा, मतलब ऐसे फिर ऐसे, फिर फिर और एक स्टेप मान लीजिए यहाँ पर जी यू सी है, ठीक है ना। तो ये और एक स्टेप आगे चलेगा, आगे चलेगा, फिर मान लीजिए यहाँ पे और एक है ना ऐसा टी आर एन ए आके जुड़ गया, तो फिर इस तरीके से आपकी ये दोनों ये सारे शिफ्ट हो जाएंगे उसके ऊपर, फिर नेक्स्ट स्टेप में। क्लियर समझ में आया? तो इसी तरीके से चीज़ें चलेगा। यहाँ पे यदि और एक पेज में मैं आपको करके बताऊंगी, कुछ ऐसे होगा। ये तब तक मूव करेंगे, मान लीजिए और एक स्टेप उसको मूव करनी है, तो ये तब तक मूव करेगा जब तक स्टॉप कोडन ना आया है। U A, U A जी नहीं तो यू जी ए, ये तीनों में से कोई एक नहीं आया है। मान लीजिए यहाँ पे ये है, ठीक है। तो अभी इधर सपोज ये यहाँ पे मूव किया, अभी उनका क्या होगा, ये ए साइड हो जाएगा, ये पी साइड है, इस पी साइड्स के ऊपर जो भी टीआरएनए मान लीजिए मौजूद है, ठीक है, ये पी साइड्स के ऊपर मान लीजिए जो भी टीआरएनए मौजूद है उसके ऊपर इस तरीके से लंबा सा एक पेप्टाइड चेन है, समझ रहे हो ना। तो ऐसे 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 मूव करते करते वो चला गया। जहाँ पे इन तीनों में से कोई एक कोडन आ जाए, ये कोडन क्या है, ये कोडन होता है स्टॉप कोडन, उसको नॉनसेंस कोडन कहते हैं क्योंकि इनके लिए कोई भी अमीनो एसिड्स नहीं है, ठीक है। अच्छा, अभी एग्जिट साइट्स में भी तो कोई एक टीआरएनए रहा होगा ना, ठीक है। एग्जिट साइट्स में ये एग्जिट साइट है, बी साइट है, ये साइट्स है, ये तीनों में से मान लीजिए कोई एक आ गया, ये तो कोई अमीनो एसिड्स के लिए कोड नहीं करता है। तो अब हम क्या पढ़ रहे हैं, टर्मिनेशंस पढ़ रहे हैं, कैसे टर्मिनेट हो रहा है। elongation आपको आई होप क्लियर होगा कि elongation कैसे हो रहा था। elongation इस तरीके से हो रहा है, ठीक है ना। ये एक एक स्टेप आगे मूव करेगा, इस तरीके से पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन होंगे, फिर ये साइड्स में आके जुड़ेगा, फिर मूव करेगा, पेप्टाइड बॉन्ड बनेंगे, तो इस तरीके से होता है। तो होते होते जब चलेगा, है ना, मान लीजिए लास्ट एंड में आ गया, उनमें से कोई एक आ गया कोडन वाला हिस्सा, <clears throat> तो यहाँ पे क्या होगा, टर्मिनेशंस में देखेंगे। टर्मिनेशन में ध्यान दीजिए, एक होता है रिलीजिंग फैक्टर वन, रिलीजिंग फैक्टर टू, और एक होता है राइबोसोमल रिलीजिंग फैक्टर या रिलीजिंग फैक्टर थ्री आप मान सकते हो। जब इस तरीके से स्टॉप कोडन आएगा तो यहाँ पे जो टीआरएनए है इसमें तो को टीआरएनए यहाँ पे बाइंड होने की कोशिश करेगा, लेकिन यहाँ उसको इसके लिए तो कोई अमीनो एसिड्स नहीं है। तो टीआरएनए एक राइबो राइबोसोमल फैक्टर है ना, आर एफ वन वन को लेके आएगा। ये जो आर एफ वन होता है उनका दो डोमेन होता है, एक डोमेन होता है जो कि बाइंड हो जाएगा, मान लीजिए जो स्टॉप कोडन है ये डोमेन जो है बाइंड हो जाएगा स्टॉप कोडन के साथ, ठीक है। सेकेंड डोमेन जो होता है उसका एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी होता है जो कि इस टीआरएनए में ब्रेक करेगा, ठीक है ना। जो पेप्टाइड बॉन्ड बना रहा था उसमें तोड़ देगा, तोड़ने के बाद जो पेप्टाइड है रिलीज आउट हो जाएगा। तो हम बोलते हैं ना आर एफ रिलीजिंग फैक्टर, ये किसको रिलीज कर रहा है, ये पेप्टाइड बॉन्ड को रिलीज कर रहा है। किसको, पेप्टाइड बॉन्ड को रिलीज कर रहा है, इसलिए हम उसको रिलीजिंग फैक्टर बोलते हैं। बंद हो गया। होने के बाद फिर, फिर क्या होगा ना, रिलीजिंग फैक्टर सेकेंड आएँगे, रिलीजिंग फैक्टर सेकेंड आएगा रिलीजिंग फैक्टर वन को रिमूव करने के लिए, समझ रहे हो ना। रिलीजिंग फैक्टर वन आया था पेप्टाइड बॉन्ड को हटाने के लिए, लेकिन रिलीजिंग फैक्टर सेकेंड आएगा रिलीजिंग फैक्टर वन को रिमूव करने के लिए, ठीक है ना। रिलीजिंग फैक्टर टू जो है वो आ, मतलब अकेला नहीं आ सकता है, उसको कुछ मतलब कि ये आता है कैसे ना, जी डी पी के साथ आता है, ठीक है ना। ये एनर्जी शक्कर के हिसाब से आता है। देखिए मैं जब बताई थी इलोंगेशंस के टाइम पे जी टी पी आया था, उन्होंने एनर्जी देकर जी डी पी में कन्वर्ट होता है। ट्राइफॉस्फेट आया था, एनर्जी देके डाइफॉस्फेट में कन्वर्ट हुआ था। अभी मैं बता रही हूँ रिलीजिंग फैक्टर टू जो है जी डी पी फॉर्म में आ रहा है, मतलब कि दो फॉस्फेट फॉर्म में आ रहा है। तो वो क्या करेगा, जो रिलीजिंग फैक्टर टू ये releasing factor one and stop codon के बीच में जो बॉन्ड बनी हुई है उसको ब्रेक करेगा। इस बॉन्ड ब्रेक होने के बाद जो एनर्जी मिलता है, इस एनर्जी को इस्तेमाल करके, ठीक है ना, एनर्जी को इस्तेमाल करके जी टी पी में कन्वर्ट होगा। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पे G T P releasing factor two G T P लेके आता है या जी डी पी लेके आता है। याद रखिए रिलीजिंग फैक्टर टू जो होता है जी डी पी लेके आता है। उन्होंने इस बॉन्ड को ब्रेक करेगा, ब्रेक करने के बाद जी डी पी में, जी टी पी में कन्वर्ट हो जाएगा, ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ रहे हो ना? अच्छा, जब ये चीज़ होगा, जब ट्राइफॉस्फेट में ये कन्वर्ट होगा तो उस कंडीशंस में क्या होगा, नहीं अभी भी जो एग्जिट साइट है यहाँ पे भी <clears throat> एक पेप्टाइड मतलब कि ये चीज़ें प्रेजेंट है, अनचार्ज टी आर एन ए प्रेजेंट है, पी साइट्स में भी अनचार्ज, क्योंकि पेप्टाइड बॉन्ड तो निकल गया था, यहाँ पे भी है, अमीनोसाइल साइट्स में रिलीजिंग फैक्टर टू, ठीक है ना, टू प्रेजेंट है। जब उसको एनर्जी मिल जाएगा वो भी निकल जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये जब निकल जाएगा तो ये एग्जिट साइट्स में जो टी आर एन ए था, ठीक है, एग्जिट साइट्स में जो टी आर एन ए था, ये क्या हुआ ना, टी आर एन ए फ्री हो गया, मतलब कि रिलीज आउट हो जाएगा। जब एग्जिट साइट फ्री होगा, इनिशिएशन फैक्टर थ्री आके यहीं पे बाइंड हो जाएगा। उन्होंने जब बाइंड होगा तो फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स को हटाएगा, क्योंकि हमको अभी क्या करनी है, थर्टी एस कॉम्प्लेक्स को अलग करनी है, फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स को अलग करनी है, m-RNA को अलग करनी है, क्योंकि Translation खत्म होने वाला है। फिर दोबारा Translation होगा, वही m-RNA के साथ स्मॉलर सब यूनिट ऐड होगा, उसके बाद लार्जर सब यूनिट ऐड होगा, वही चीज़ होगा, समझ रहे हो ना। तो इसलिए ये स्टेप्स होता है। आई होप आपको क्लियर होगा। तो आप ये Translation प्रोसेस में एक्टिवेशन ऑफ टीआरएनए लिखेंगे, इनिशिएशन ऑफ elongation termination लिखेंगे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आप ऐसे लिख सकते हो कि एक्टिवेशन ऑफ टीआरएनए में जैसे मैंने बात किया, फर्स्ट स्टेप में अमीनो एसिड्स को <clears throat> इसके साथ ऐड करेंगे एटीपी के साथ, फिर वही एटीपी वाला अमीनो एसिड्स को टीआरएनए में ट्रांसफर कर देंगे। एंजाइम जो होता है अमीनोसाइल टीआरएनए सिंथेटेज की जरूरत होता है, ठीक है। फिर हम देखेंगे इनिशिएशन में थर्टी एस कॉम्प्लेक्स कैसे बना, फिफ्टी एस कॉम्प्लेक्स कैसे बना, हमने देखा। फिर हमने देखेंगे elongation. Elongation में मैंने बताया तीन स्टेप में होता है। पहले ए साइड्स में कैसे बाइंड होता है, क्योंकि वो अकेला नहीं आ पाएगा, उसको एनर्जी की जरूरत होता है। सेकंड स्टेप में कैसे बॉन्ड बन रहा है, पेप्टाइड बॉन्ड। थर्ड स्टेप में कैसे एक कोडोन आगे की ओर मूव करता है, ये हमने देखा। वही चीज़ लैंग्वेज वाइज लिखा है, आप देख सकते हो, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो नोट्स के लिए आप टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। फिर हम बात करेंगे पेप्टाइड बॉन्ड ये दोनों के बीच में बनता है, ठीक है। फिर देखेंगे टर्मिनेशन कैसे हुआ, रिलीजिंग फैक्टर वन टू थ्री, ठीक है। कुछ इस तरीके से जैसे मैंने बताया, रिलीजिंग फैक्टर वन पहले आएगा, वो पेप्टाइड बॉन्ड को रिलीज करेगा, उसके बाद इस तरीके से चीज़ें चलता है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे क्या ना, रिलीजिंग फैक्टर टू आके रिलीजिंग फैक्टर वन को रिलीज करेगा, फिर राइबोसोमल रिलीजिंग फैक्टर आके पूरा का पूरा राइबोसोम कॉम्प्लेक्स को डिसोसिएट करेगा, ठीक है। ये आप लिख सकते हो। फिर ये है, ठीक है। आई होप आपको चीज़ें क्लियर हुआ कि किस तरीके से प्रोसेसिंग ऑफ टीआरएनए जो प्रोकैरियोटिक के अंदर हो रहा है या ट्रांसलेशन कैसे प्रोकैरियोटिक में हो रहा है। यदि आपको क्लास पसंद आई है तो आप नया है चैनल पर तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपकी फ्रेंड्स एंड जूनियर को भी बता दीजिए, ठीक है। आप तो थर्ड ईयर तक है तो चैनल पे कंटिन्यू है तो आप जूनियर को भी बताइए। साथ ही साथ यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हो सेमेस्टर की, ठीक है, पूरा का पूरा नोट्स, पूरा का डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट, सारे सब्जेक्ट के साथ साथ, तो आप जुड़ सकते हो EDSTAT के साथ, ठीक है। ये दिया गया कंटेक्ट नंबर है seven eight nine four double two six eight zero two. So so thank you.